नमस्कार दोस्तों, मैं जे एस नंदन और आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Harivansh Kumar tech में। दोस्तों, हरिवंश कुमार टेक के इस एपिसोड में हम बात करेंगे महान वैज्ञानिक गणितज्ञ गैलीलियो गैलीली की। गैलीली का जन्म पंद्रह ईस्वी में इटली के पीसा शहर में हुआ था। गैलीलियो अपने माता पिता के छह संतानों में से सबसे बड़े संतान थे। गैलीलियो के पिता एक फेमस म्यूजिक टीचर थे। गैलीलियो जब 10 साल के थे तो उनका परिवार पीसा के फ्लोरेंस शहर चला गया, जहां उन्होंने शिक्षा शुरू की। गैलीलियो एक बहुत ही अच्छे संगीतकार और मेधावी छात्र थे जो डॉक्टर बनना चाह रहे थे। इसलिए पंद्रह सौ इक्यासी ईस्वी में सत्रह साल की उम्र में डॉक्टर की पढ़ाई के लिए पीसा के यूनिवर्सिटी चले गए। गैलीलियो जब यूनिवर्सिटी में गए तो उनकी रुचि डॉक्टरी की जगह मैथ और फिजिक्स में हो गई। एक दिन गैलीलियो प्रार्थना के लिए गए तो उनका ध्यान चर्च के ऊपर लगे एक लैंप पर गया जो हवा की वजह से झूल रहा था। उन्होंने ध्यान दिया कि लैंप की हर स्विंग पूरा करने में एक बराबर समय ही लगता है। स्विंग पूरा होने का समय वो अपने नब्ज के जरिए नाप लेते थे। गैलीलियो ने चर्च में किए अवलोकन के लिए जांच के लिए एक प्रयोग शुरू किया। उन्होंने इसके लिए पेंडुलम का सहारा लिया। उन्होंने पाया कि अगर हम पेंडुलम को लटकाकर उसे झुलाते हैं तो उसके बड़े स्विंग और छोटे स्विंग दोनों में बराबर समय ही लगता है। गैलीलियो ने अपने से हुए लगभग सौ वर्ष पहले वैज्ञानिक कोपरनिकस के शोध का अध्ययन किया, जिसने कहा था कि पृथ्वी गोल है और पृथ्वी समेत सभी ग्रह सूर्य के इर्द गिर्द चक्कर लगाते हैं। सोलह सौ नौ ईस्वी में गैलीलियो ने हॉलैंड के एक वैज्ञानिक द्वारा बेहतरीन दूरबीन खोज के बारे में सुना था, जिसकी सहायता से बहुत दूर की चीज़ों को देखा जा सकता है। गैलीलियो ने स्वयं एक बढ़िया दूरबीन बनाने की ठान ली और उन्होंने ऐसा कर भी दिखाया। दूरबीन बनाने के बाद उन्होंने रात में आकाश का निरीक्षण शुरू कर दिया। गैलीलियो ने अपने दूरबीन की सहायता से लंबे समय तक बृहस्पति ग्रह का अध्ययन किया और उसके चार चंद्रमाओं को खोज निकाला, जिन्हें गैलीलियो चंद्रमा भी कहते हैं। बृहस्पति के सिवा गैलीलियो ने यह भी पाया कि पृथ्वी के चंद्रमा की सतह समतल नहीं है और इस पर दरारें और गड्ढे हैं। उन्होंने सूर्य पर पड़ने वाले काले धब्बे, शुक्र ग्रह के कलाओं और शनि ग्रह के छलाओं का भी अध्ययन किया। सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में खगोल विज्ञान के क्षेत्र में किए गए अपने अध्ययन के ऊपर गैलीलियो ने एक पुस्तक भी लिखी, जिसमें उन्होंने बताया कि पृथ्वी कैसे सूर्य के इर्द गिर्द घूमती है, पर इसका उन्हें बहुत बुरा अंजाम भुगतना पड़ा। जब कौचलिक को गैलीलियो के कार्य के बारे में पता चला तो उन्होंने इसे ईसाई धर्म की आस्था पर चोट माना और गैलीलियो को उम्र कैद की सज़ा सुना दी। पर बाद में उन्हें घर पर नज़रबंद कर दिया गया। घर में नज़रबंद रहने के बावजूद भी गैलीलियो ने लिखना जारी रखा।
पर इनकी आखिरी कुछ सालों में उनकी आंखों की शक्ति चली गई। आठ जनवरी सोलह सौ बयालीस ईस्वी को अठहत्तर वर्ष की आयु में इनकी मृत्यु हो गई। गैलीलियो को आधुनिक विज्ञान का जन्मदाता कहा जाता है। गैलीलियो ने प्रकाश की गति नापने का भी प्रयास किया था, किंतु वो असफल रहे। गैलीलियो ने ही हमें जड़त्व का सिद्धांत दिया था, जिसके अनुसार किसी समतल पर चले चलमान पिंड तब तक उसी दिशा में वेग से गति करेगा जब तक उसे छेड़ा ना जाए। बाद में जाकर वही न्यूटन का गति के सिद्धांतों का प्रथम सिद्धांत बना। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें और हमारे चैनल हरिवंश कुमार टेक को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि हमारी हर नई वीडियो का अपडेट आपको मिलती रहे। धन्यवाद।